Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं body parts. सबसे पहले है फेस। फेस यानी चेहरा। हेयर यानी बाल। हेयर का कोई प्लूरल नहीं होता। Hair. Forehead, F O R E H E A D, forehead यानी मस्तक या ललाट। आईब्रोज यानी बोहें, आईब्रोज। आई लैशेज यानी पलक के बाल, पलकों के बाल को आई लैशेज बोलते हैं। आई बॉल्स यानी आंखें, जो आंखों की पूरी बॉल है वो कहलाएगी आई बॉल्स। आई लिड्स यानी पलक, आई लिड्स, लिड का मतलब ढक्कन होता है, तो आई लिड्स एक तरीके से हमारी आंखों का ढक्कन है। ईयर्स यानी कान, जो कान का बाहरी भाग है वो पिन्ना कहलाता है और कान के अंदर ईयर ड्रम होता है जिसे कान का पर्दा कह सकते हैं। सो ईयर ड्रम। नेक्स्ट है नोज यानी नाक। नाक का जो बाहरी भाग है उसे तो हम नोज कहेंगे, नाक कहेंगे। और नाक के जो छिद्र होते हैं, नाक के जो छेद होते हैं, उन्हें हम नॉस्ट्रल्स कहते हैं। N O S T R I L S, nostrils यानी नाक के छेद। Cheeks, C H double E K S, cheeks यानी गाल। जिसके मोटे मोटे गाल होते हैं उसे चबी चीक्स कहा जाता है, chubby cheeks. Moustache, M O U S T A C H E, moustache यानी मूछें। Beard, B E A R D, beard यानी दाढ़ी। ठोड़ी को चिन कहते हैं, सी एच I N. जिसकी चिन के नीचे काफ़ी स्किन होती है, फैट होता है, उसे डबल चिन कहते हैं। होठों को कहते हैं लिप्स। मसूड़ों को कहते हैं गम्स। मसूड़े, gums. His gums are bleeding, उसके मसूड़ों से खून आ रहा है। टूथ यानी एक दांत और टीथ यानी एक से ज़्यादा दांत। टूथ यानी एक दांत। पैलेट यानी तालू, जीभ जहां ऊपर टच होती है उसे तालू कहते हैं। जॉज यानी जबड़े, अपर जॉ और लोअर जॉ, ऊपर का जबड़ा और नीचे का जबड़ा, जॉज। नेक्स्ट है टंग। टंग यानी जीभ, T O N G U E, tongue. Saliva, S A L I V A, सलाइवा यानी लार। थूक को स्पिट करना बोलते हैं, थूकने को स्पिट करना बोलते हैं, पर लार को सलाइवा कहते हैं। Throat, T H R O A T, throat यानी गला। एडम्स एप्पल को कंठ कहते हैं। कंठ जो सिर्फ पुरुषों में होता है उसे हम एडम्स एप्पल कहते हैं। गर्दन को नेक कहते हैं, जैसे गर्दन में नेकलेस पहनते हैं। शोल्डर यानी कंधा, शोल्डर यानी कंधा। आर्म पिट यानी बगल या कांख। आर्म पिट, पिट का मतलब ऐसे गड्ढा होता है, आर्म पिट। हैंड यानी हाथ, H A N D. Elbow, E L B O W, elbow यानी कोहनी। कोहनी को English में कहते हैं elbow, E L B O W. कलाई को कहते हैं wrist, W R I S T, wrist यानी कलाई। कलाई में हम घड़ी पहनते हैं, wrist watch. Palm, P A L M, palm में एल साइलेंट है, पाम यानी हथेली। Fist, F I S T, fist यानी मुट्ठी। मुट्ठी के अंदर क्या है? सिक्का है। What is in your fist? A coin. Thumb, इसमें बी साइलेंट है, थंब यानी अंगूठा। इंडेक्स फिंगर यानी पहली उंगली। इंडेक्स का अर्थ होता है दिशा दिखाना, पहली उंगली से दिशा दिखाते हैं, डायरेक्शन दिखाते हैं, इंडेक्स फिंगर। मिडल फिंगर यानी बीच वाली उंगली, मिडल फिंगर। रिंग फिंगर यानी जिसमें अंगूठी पहनते हैं वो वाली उंगली। और पिंकी फिंगर जिसको स्मॉल फिंगर भी कहते हैं और लिटिल फिंगर भी कहते हैं। तो इसके तीन नाम हो गए, पिंकी फिंगर, स्मॉल फिंगर और लिटिल फिंगर। अलग-अलग उंगलियों के क्या नाम है एक बार फिर से रिपीट करेंगे। थंब, इंडेक्स, मिडल, रिंग और पिंकी फिंगर। अंग्रेज लोग पिंकी प्रॉमिस भी करते हैं, जिसमें वो छोटी उंगलियां आपस में जोड़कर वादा करते हैं। नेल्स यानी नाखून, इसलिए नाखून काटने वाले को नेल कटर कहते हैं। नेल्स यानी नाखून भी होता है और कील भी होता है। चेस्ट यानी छाती या सीना। महिलाओं में ब्रेस्ट होता है, स्तन बोलते हैं जिसको। बैक यानी पीठ, अपर बैक यानी ऊपर की पीठ और लोअर बैक यानी नीचे की पीठ। बैकबोन यानी रीढ़ की हड्डी।
बैकबोन। स्टमक या बेली या एब्डोमन का अर्थ होता है पेट। पेट को कहते हैं स्टमक। नेवल या बेली बटन यानी नाभि। नेवल या बेली बटन यानी नाभि। राम भगवान ने रावण की नाभि पर तीर चलाया था। इसे इंग्लिश में कहते हैं नेवल या बेली बटन। वेस्ट यानी कमर। जब आप जीन्स लेने जाते हैं तो आपसे आपका वेस्ट साइज पूछा जाता है, आपकी कमर का नाप। जांघों को अंग्रेजी में थाइज कहते हैं, T H I G H S, thighs. घुटनों को नीज कहते हैं, K N double E S, knees. पिंडली को इंग्लिश में काफ कहते हैं। काफ का अर्थ बछड़ा भी होता है और पिंडली भी होता है। टखने को अंग्रेजी में एंकल कहते हैं और एंकलेट का मतलब होता है पायल। लेग यानी टांग, इसका प्लूरल हो जाएगा लेग्स। फुट यानी एक पैर और फीट यानी दोनों पैर। वही सेम टूथ और टीथ की तरह है ये भी। टो यानी पांव का पंजा या आगे का भाग और हील यानी कि एड़ी, पांव की एड़ी को हील कहते हैं। गर्ल्स जो सैंडल पहनती है उसमें भी अलग-अलग नाम आते हैं, जैसे pencil heel, high heel. Sole यानी तलवा, हमारे पैर का बिल्कुल नीचे का तलवा। जूते में भी अलग से सोल लगवाते हैं लोग ताकि सॉफ्ट रहे। बोन्स यानी हड्डियां, हमारे शरीर में 206 हड्डियां होती हैं, 206। स्कल यानी खोपड़ी, स्कल यानी खोपड़ी। ब्रेन यानी मस्तिष्क या दिमाग, B R A I N, brain यानी मस्तिष्क। Heart, H E A R T, heart यानी दिल या हृदय, हृदय या दिल को हार्ट कहते हैं, H E A R T. फेफड़ों को इंग्लिश में लंग्स कहते हैं, जिनसे हम सांस लेते हैं। Lungs, L U N G S, lungs यानी फेफड़े। लीवर को हम यकृत कहते हैं या जिगर कहते हैं, जिगर या यकृत यानी लीवर। शराब पीने से लीवर खराब हो जाता है, फैटी लीवर नाम की बीमारी हो जाती है। पैनक्रियाज यानी अग्नाशय, अग्नाशय भी शरीर के अंदर का एक अंग है। Pancreas, P A N C R E A S. Blood यानी खून या रक्त, उसे ब्लड कहते हैं।
आर्टरी यानी धमनी और वेन यानी शिरा। आर्टरीज हमारे शरीर में साफ खून को या ऑक्सीजन वाले खून को ले जाती हैं और वेन्स में डीऑक्सीजनेटेड यानी बिना ऑक्सीजन वाला जो अशुद्ध खून होता है वो पाया जाता है। इंजेक्शन जो लगते हैं नॉर्मली वो आईवी लगते हैं यानी इंट्रावेनस, वेन में लगाए जाते हैं। वूम, इसमें बी साइलेंट है, वूम या यूटेरस यानी गर्भ या कोख। फीटस हम बोलते हैं तीन माह के भ्रूण को और उसके बाद कहते हैं एम्ब्रियो। जो माँ के पेट में बच्चा होता है तीन महीने तक फीटस, फिर एम्ब्रियो। स्किन यानी त्वचा और इंटेस्टाइन यानी आंत, लार्ज इंटेस्टाइन और स्मॉल इंटेस्टाइन, बड़ी आंत और छोटी आंत। तिल को हम इंग्लिश में कहते हैं mole, M O L E, mole यानी तिल। और एक शब्द आप और भी इसमें जोड़ सकते हैं जो मस्सा होता है, मस्से को अंग्रेजी में बोलते हैं wart, W A R T. इस लिस्ट में नहीं है पर आप ऐड कर सकते हो, वॉर्ट, डब्ल्यू ए आर टी यानी मस्सा। पेशियों को अंग्रेजी में मसल्स कहते हैं, हमारी मांसपेशियां, मसल्स। रग या नस या तंत्रिका, इनके लिए शब्द आता है nerves, N E R V E S. और ये तंत्रिकाएं मिलकर नर्वस सिस्टम बनाती हैं, तंत्रिका तंत्र। रिब्स का अर्थ होता है पसलियां। हमारे शरीर में पसलियां होती हैं। बिल्कुल फ्रंट में चेस्ट के यहाँ स्टर्नम होता है और उससे रिब्स निकलती हैं, पसलियां निकलती हैं। I hope आपको बॉडी पार्ट समझ में आ गए होंगे। यदि चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दें और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। फिर मिलेंगे एक और मज़ेदार टॉपिक के साथ। प्रतीक तंवर को दें इजाज़त। Thank you so much. All the best to my dear students.